नमस्कार दोस्तों, एक बहुत बड़ी न्यूज है हमारी डिफेंस फोर्सेस के लिए, क्योंकि अगर आप देखिए तो वर्ल्ड वॉर टू के बाद कुछ ऐसे वेपन्स यहां पर इस्तेमाल किए जा रहे थे हमारे फोर्सेस के द्वारा जो आज भी ये किए जा रहे हैं इस्तेमाल। तो यहां पर हमारे देश के द्वारा स्ट्रगल किया गया है कि उसको किस तरह से हम रिप्लेस कर सकें। काफी चीजें हम इंपोर्ट कराने की कोशिश की हैं लेकिन वो बहुत ज्यादा कॉस्टली होती हैं। लेकिन फाइनली यहां पर आप देख सकते हो कि asmi, जो कि भारत का पहला इंडिजीनियस machine pistol है। machine pistol जब मैं कहता हूं तो आप इसको सब मशीन गन भी कह सकते हो, क्योंकि मशीन गन का एक छोटा वर्जन होता है, आप एक तरह से कह सकते हैं। यहां पर आप देख सकते हो DRDO army developed India's first indigenous machine pistol. तो यहां पर सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि ये मशीन गन और machine pistol में क्या अंतर है। इसके अलावा ये जो पर्टिकुलर इंडिजीनियस वेपन बनाया गया है ये किसके द्वारा बनाया गया है, इसका क्या यूज होगा, कहां पर होगा, क्या ये फ्रंट लाइन पर यूज होगा, तो इन सब के बारे में मैं आपको इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है study iq आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपने प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन आता है दोस्तों, ये मशीन गन और ये जो machine pistol की हम बात कर रहे हैं इसमें अंतर क्या है। देखिए बहुत ही स्मॉल डिफरेंस है। सबसे पहले तो machine gun, I am sure आपने इसके बारे में सुना होगा, जाना होगा। मशीन गन क्या होता है बेसिकली, नॉर्मली जो पहले गन होते थे उसमें क्या होता था, आपको ट्रिगर खींचना होता था तब जाकर आप इसको दूसरा फायर शूट कर सकते थे। लेकिन मशीन गन क्या होता है, ये ऑटो लोडिंग फायर आर्म होता है। यहां पर बार आपको बार बार आपको ट्रिगर खींचने की जरूरत नहीं है, आपको जस्ट यहां पर फायर करना है और ऑटोमेटिकली यहां पर जो बुलेट्स हैं वो आपके निकलते जाएंगे। तो rapid firing rifle long barrel auto loading fire arm होता है एक तरह से आप कह सकते हो। और अदर ऑटोमेटिक फायर आर्म्स, ध्यान रखिएगा इसको कंफ्यूज मत कर लेना, असॉल्ट राइफल हो गए, ऑटोमेटिक राइफल्स हो गए, वो क्या होते हैं, वो छोटे बर्स्ट के लिए होते हैं, मतलब छोटे से समय में बहुत ज्यादा यहां पर वो गोली दाग सकते हैं। लेकिन ये जो मशीन गन होता है वो लॉन्ग टर्म में यहां पर काफी लंबे यहां पर जो फायर आर्म्स हैं उसको एक तरह से बुलेट्स फायर करते हैं, तो वो आपका मशीन गन हो गया। लेकिन जो machine pistol होता है दोस्तों, आप इसको जस्ट एक छोटा वर्जन कह सकते हो, मतलब लाइट वेट होता है उससे, और यहां पर बेसिकली आप कह सकते हैं कि छोटे रेंज में ये कवर करता है, कि बहुत ज्यादा दूर इसके बुलेट्स नहीं जाते हैं, छोटे रेंज में जाते हैं, लेकिन ये मशीन गन की तरह ही वर्क करता है सब कुछ आप कह सकते हो। इसको सब मशीन गन या फिर machine pistol भी कहा जाता है। ये जो नीचे वाला पिक्चर आप देख रहे हो दोस्तों, ये इंडिजिनियसली डेवलप्ड जिसकी हम बात कर रहे हैं asmi, जो सब मशीन गन कहा जा रहा है या फिर machine pistol कहा जा रहा है, उसी का ये पिक्चर है जैसा कि आप देख सकते हो। तो यहां पर हुआ क्या है, तो drdo की एक पुणे बेस्ड फैसिलिटी है, drdo की पुणे के अंदर फैसिलिटी है उनके द्वारा, और Indian army की एक इन्फेंट्री स्कूल है कहां पर, महो। महो कहां पर मिलेगा आपको, देखिए ये मध्य प्रदेश के अंदर है, इसको फेमसली कहा जाता है डॉक्टर अंबेडकर नगर, ठीक है। तो यही आपका महो। तो वहां पर जो इन्फेंट्री स्कूल है उनके द्वारा मिलकर और DRDO का जो पुणे बेस्ड फैसिलिटी है, दोनों के द्वारा ज्वाइंटली डेवलप किया गया है भारत का इंडिजीनियसली 9 mm machine pistol. तो 9 mm बेसिकली क्या है कि जो उसमें बुलेट्स लगाए जाते हैं वो नाइन एम एम, तो उसी के हिसाब से यहाँ पर रेंज दी जाती है। सो ये जो पूरा पिस्टल है दोस्तों ये काफी सस्ता होने वाला है। बताया जा रहा है कि करीब चालीस हजार से पचास हजार के बीच में हो सकता है, जिसकी वजह से हम इसको एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं क्योंकि सस्ता होगा, बेटर क्वालिटी का है और एक्सपोर्ट का पोटेंशियल भी इसके अंदर दिखता है। और यहां पर आप देख सकते हो जो DRDO है और आर्मी है उन्होंने मिलकर इसको डिजाइन और डेवलप किया और within record time of four months, चार महीने के अंदर अपने अपने जो एक्सपर्टाइज हैं उसको यहां पर दोनों संस्था के द्वारा लगाया गया और इसको बना दिया गया है। इनफैक्ट यहां पर ज्यादातर जो थ्री डी प्रिंटिंग का प्रोसेस है उसका इसमें इस्तेमाल किया गया है, चाहे ट्रिगर का कंपोनेंट हो, जितने भी कंपोनेंट हैं छोटे छोटे इस machine pistol के, उसमें यहां पर थ्री डी प्रिंटिंग का इस्तेमाल करते हुए बनाया गया है। इनफैक्ट मैं आपको यह बता दूं कि जो मैंने अभी आपको बताया कि महू के अंदर ये इन्फेंट्री स्कूल है, वहां पर एक लेफ्टिनेंट कर्नल है जिनका नाम है प्रसाद बंसोद, उनके द्वारा एक्चुअल में ये डिजाइन किया गया है। इनफैक्ट अगर आप देखोगे पूरे विश्व भर में ज्यादातर जो छोटे आर्म्स होते हैं, छोटे पिस्टल हो गए, मशीन गन हो गया, ज्यादातर आपको देखने को मिलेगा कि जो सर्विंग मिलिट्री पर्सनल है उनके द्वारा वो डिजाइन किया गया है। जैसे कि for example world war to के समय एक बहुत फेमस ए के फोर्टीन सेवन यहां पर डिजाइन किया गया था। किसके द्वारा? कि सोवियत के जो टैंक कमांडर हैं जनरल मिखेल कलशनिकोव, उनके द्वारा यह डिजाइन किया गया था। इजराइल का एक बहुत ही आइकॉनिक उजी सब मशीन गन है जो कि 1940s में डेवलप किया गया था, वो भी वहां के जो मेजर उजैल गर्ल हैं उनके द्वारा ये डिजाइन किया गया था। तो ज्यादातर आप देखोगे जो छोटे वेपन्स होते हैं वो सर्विंग आर्मी पर्सनल के द्वारा ही अक्सर डिजाइन किया जाता है। और सेम यही चीज यहां पर भी हुआ है कि ये जो asmi है, जो machine pistol है, वो भी हमारे लेफ्टिनेंट कर्नल प्रसाद, प्रसाद बंसोद के द्वारा डिजाइन किया गया है। यहां पर मैं आपको एक्चुअल में जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का प्रेस स्टेटमेंट है वो पढ़ाना चाहता हूं, इससे आपको कई सारी जानकारी मिल जाएगी। जैसा कि आप देख सकते हो यहां पर लिखा हुआ है कि ये जो वेपन बनाया गया है ये काफी पोटेंशियल रखता है आर्म्ड फोर्सेस के अंदर इस्तेमाल करने में। स्पेशली यहां पर कमांडर्स हो गए, टैंक हो गया, एयरक्राफ्ट क्रूज हो गए, ड्राइवर्स हो गए, वीआईपी आपके जो मूवमेंट्स होती हैं, जो ड्राइवर्स होते हैं, डिस्पैच राइडर्स होते हैं, काउंटर इंसर्जेंसी हो गया, हमारे देश के अंदर जो काउंटर टेररिज्म के ऑपरेशंस होते हैं, जितनी भी ये चीजें हैं दोस्तों उसमें इस्तेमाल किया जा सकता है। और जैसा मैंने बताया कि यहां पर वीआईपी प्रोटेक्शन के ड्यूटीज होते हैं, पुलिसिंग होता है, स्टेट पुलिस हो गए, सेंट्रल ऑर्गेनाइजेशन हो गए, सब सब यहां पर इस्तेमाल कर सकते हैं। और जिसकी वजह से जितना ज्यादा प्रोडक्शन होगा इसकी वजह से यहां पर एम्प्लॉयबिलिटी भी हमारे देश के अंदर बढ़ेगी। ध्यान रखिएगा इसका जो नाम है asmi, इसका जो अर्थ होता है वो होता है pride, self respect, hard work. तो कहीं ना कहीं उससे जोड़कर इसका नाम asmi रखा गया है और इसकी वजह से हमारे आर्म्ड फोर्सेस के पास एक नया फायर पावर मिलेगा। और यहां पर आप देख सकते हो कि जो ये क्या करेगा कि जो स्टैंडर्ड नाइन एम एम गन है जो हमारी डिफेंस फोर्सेस के पास, उसको एक तरह से रिप्लेस कर देगा।
और ये होगा हमारा make in India, made in India sub machine gun. और इसका वेट करीब बताया जा रहा है 3 किलो के आसपास होगा और इसकी जो रेंज है वो 100 मीटर के आसपास है। जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, जो machine pistol होते हैं उसकी रेंज थोड़ी छोटी होती है, तो 100 मीटर के आसपास है। और ये बेसिकली इजराइल का जो उजी सीरीज गन्स है उसके से उसके साथ आप कंपेयर कर सकते हो इसको। और यहां पर आप देख सकते हो पिछले 4 महीने में जब इसको डेवलप किया जा रहा था तो लगातार इससे 300 राउंड्स बेसिकली पर मिनट के हिसाब से हम इसको कैलकुलेट करते हैं, तो 300 राउंड्स पर मिनट के हिसाब से ये फायर कर रहा था। तो इसकी वजह से काफी ज्यादा यहां पर हमारे आर्म्ड फोर्सेस को एक तरह से बल मिलेगा। लेकिन ध्यान रखिएगा यहां पर ये जो machine pistol है ये फ्रंट लाइन हमारे जो सर्विस ऑफिसर्स हैं उनको नहीं दिया जाएगा। हमारी जो आर्मी है फ्रंट लाइन पर जो बॉर्डर्स पर रहती है उनको नहीं दिया जाएगा। It will not replace primary assault rifles like F A K forty seven हो गया, इंसास हो गया, ये जो चीजें यूज की जाती हैं फ्रंट लाइन आर्मी के द्वारा वहां पर इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। ज्यादातर मैंने आपको बताया जो सेकंड लाइन पर्सनल हैं, चाहे चाहे वेपन फॉर टैंक हो गया, एयरक्राफ्ट क्रूज हो गए, काउंटर टेररिस्ट ऑपरेशन जैसा मैंने आपको बताया, इवन जो मर्चेंट वेसल होते हैं, जो शिप्स वगैरह होती हैं वहां पर वीआईपी प्रोटेक्शन के लिए, इन सब जगह इसका इस्तेमाल किया जाएगा, फ्रंट लाइन के लिए नहीं किया जाएगा। और यहां पर आप देख सकते हो कि इसका ह्यूज मार्केट है for central police organisation, state police के लिए। और क्योंकि इसका कॉस्ट सिर्फ चालीस हजार से पचास हजार के बीच में है, जो कि आप कह सकते हो कि जो हम इंपोर्ट कराते हैं सब मशीन गन, जैसे एम पी फाइव हो गया, रशिया मेड ये आपका सब मशीन गन है, इसका वन थर्ड कॉस्ट है, तो वो आता है करीब डेढ़ लाख के आसपास, और इसका कॉस्ट इसका वन थर्ड होगा। तो आप इमेजिन कर सकते हो कि कितना बेटर होने वाला है। और अब ज्यादातर जो वेपन्स हैं हम उसको रिप्लेस कर सकते हैं ये वाले asmi machine pistol के थ्रू। और सिर्फ यही नहीं दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि आगे आने वाले समय में यहां पर कोशिश किया जा रहा है कि asmi का भी लाइटर वर्जन बनाया जाए, क्योंकि asmi क्या मैंने आपको बताया ये तीन किलो के आसपास है, लेकिन उसका भी लाइटर वर्जन कोशिश की जा रही है डेढ़ किलो का बनाने के लिए। क्योंकि यहां पर आप देख सकते हो जो नॉर्मल जो M T A K forty seven होता है उसका वेट थ्री पॉइंट फोर के जी के आसपास है, तो यहां पर इसका भी अगर हम आधे से भी कम यहां पर इसका वेट रख देंगे तो और ज्यादा फायदा हो सकता है अगर उसी प्रकार से ये काम करे। यहां पर देख सकते हो जो लाइटर वर्जन बनाया जा रहा है उसमें 600 राउंड्स पर मिनट की बात कही जा रही है। जो asmi है उसमें कितना राउंड्स हैं, 300 राउंड्स पर मिनट, लेकिन इसमें 600 राउंड्स पर मिनट की बात कही जा रही है। रेंज भी इसका 100 मीटर के आसपास ही होगा ऐसा बताया जा रहा है। तो एक अच्छी बात है हमारे आर्म्ड फोर्सेस के पास ये आएगा, लेकिन कुछ चैलेंजेस भी हैं दोस्तों, इतना आसान नहीं होता इसका मास प्रोडक्शन करना, क्योंकि एक्चुअल में जब ये प्रोडक्शन पर जाएगा, मास प्रोडक्शन बड़े पैमाने पर इसका इस्तेमाल करना होगा, तो जो क्वालिटी है और हर एक चीज है उसका कंसिस्टेंसी हमें देखना होगा। यहां पर प्रोडक्शन कैसा हो रहा है, क्वालिटी कंट्रोल है कि नहीं, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस कैसा है, सारी चीजें जब तक अच्छी नहीं होंगी तब तक हम मास प्रोडक्शन में इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो यहां पर इनफैक्ट एक एग्जांपल मैं आपको बताता हूं कि वर्ल्ड वॉर टू के समय यहां पर जो ए के फोर्टी सेवन था वो बहुत तेजी से फैला क्योंकि सोवियत के द्वारा रिसोर्सेज दिए गए थे, बैक किया गया था और यहां पर उसको ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन में लाने की कोशिश की गई थी, इसलिए वो सक्सेसफुल रहा। तो यहां पर हमें ध्यान रखने की आवश्यकता है कि जब ये मास प्रोडक्शन पर जाए तो प्रॉपर रिसोर्सेज हों उनके पास, तभी जाकर ये चीजें पॉसिबल हो सकती हैं। और कंक्लूजन में हम कह सकते हैं कि दोस्तों हमारी भारत की सेना ने यहां पर स्ट्रगल किया है पिछले काफी समय से। वर्ल्ड वॉर टू से एंटर किया था स्टरलाइन कार्बाइन जो वेपन है वो काफी पहले का है, अभी तक उसका इस्तेमाल किया जा रहा था। पिछले पंद्रह साल से हमने अल्टरनेटिव लाने की कोशिश की, इंपोर्ट कराया, जैसे कि जर्म, जर्मन का M P five, M P nine, Uzi हो गया, इस तरह की चीजें लाने की कोशिश की गई थी, लेकिन उतना ज्यादा ये सक्सेसफुल नहीं हो पा रहा था क्योंकि इंपोर्ट कराना है, महंगा होता है। लेकिन फाइनली जो इंडिजिनसली डेवलप्ड ये asmi है ये काफी हद तक मदद कर सकता है हमारे इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के लिए। तो जाने से पहले दोस्तों मैं आपके लिए क्वेश्चन लेकर आया हूं, यहां पर आपको बताना है कि जो इंद्रधनुष बायलैटरल एयर एक्सरसाइज, ध्यान रखिएगा ये एयर एक्सरसाइज होता है, ये भारत और कौन से देश के बीच में होता है ये आपको बताना है। इसका जो राइट आंसर है मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेस करना चाहते हैं, study I Q app पर जा सकते हैं। आई होप की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.